यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है अठारवा दिन तेरा राज्य आए महरानी एलिजबेथ दुतीय ने United Kingdom पर 63 वर्ष तक राज किया था British सामराज्य में उनका शासनकाल सबसे लंबे समय तक रहा है प्रत्येक वर्ष क्रिस्मस के दिन महरानी देश के लिए संदेश देती है वर्ष 2014 में उन्होंने कहा कि ईश्यू मसी का जीवन शांती के राजकुमार जिनका जनम दिन हम आज मनाते हैं वे मेरे जीवन की प्रेरणा और भरोसा है पिछले महिने युहना के सुसमाचार से उन्होंने कहा ईश्यू की जोती वर्ष 2015 के अंधकार के क्षणों पर विजई हुई है ईश्यू की कहानी हमारी कलपनाओं को आकरशित करती है और कभी ना बदलने वाले उनके संदेश हमें प्रेरीत करते हैं बदले और हिंसा के लिए नहीं बलकि हर कहीं और हर समय हम प्रेम का प्रसार कर सकते हैं युनाइट किंग्डम की महरानी किसी और ही राज्य की और संकेत कर रही थी वह राज्य जिसे स्थापित करने के लिए इश्यू आए और उस राज्य पर साशन करने वे फिर आएंगे इश्यू ने हमें प्रार्थना करना सिखाया तेरा राज्य आए परमेश्वर का राज्य, परमेश्वर का साशन और परमेश्वर की प्रभुता है भजन सहीता 10 का 12 से 18 तक समाज के परिवर्तन के लिए विनिति करें परमेश्वर अनंत काल के महराज है परमेश्वर के हाथों में इस रिष्टी का अंतिमनियंत्रण है फिर भी भजनकार परमेश्वर की दोहाई देते हैं उठने का समय हे यहुआ उठ वह प्रभावशाली प्रार्थना करते हैं कि परमेश्वर का राज इस धर्ती पर आएगा जब परमेश्वर उठते हैं आतंक का शासनकाल समाप्त हुआ इश्वरों के समू का शासन करना जाता रहा भजनकार अनेक समू के लोगों के लिए व्यक्तिगत रूप से प्रार्थना करते हैं वह उनके लिए प्रार्थना करते हैं जो मजदूर हैं, परिशान हैं, दुखी ह पीडित हैं, अनाथ हैं, बेघर हैं, दबे हुए हैं। इशु के बारे में लोगों से कहना जारी रखें। बढ़ता है, तो यह द्रिष्टांत हमें दर्शाता है कि आप प्रभावशाली हो सकते हैं। जो बीज अच्छी भूमी में बोया गया है, यह वह व्यक्ति है, जो सुनता है और उस पर ध्यान देता है। और यह बीज उसकी कलपना से भी ज्यादा फल उत्पन करता है। जब मैं उन लोगों के जीवन को देखता हूँ, जिन्होंने पांच, दस या पंदरा वर्ष पहले आलफा कोर्स किया था, वे विशाल रूप से प्रभावशाली हैं। उन में से कुछ ने तो सेवकाई भी शुरू कर दी है, जिसका प्रभाव पूरी दुनिया में पढ़ रहा है। इश्यू बहुत से द्रश्टांतों द्वारा परमेश्वर के राज्य के विशय में कहते हैं। सुर्ग का राज्य मत्ती का मुख्य शब्द रूप है। यहुदियों की विवस्था का नियमित अनुपालन करते हुए इश्यू सम्मान पूर्वक परमेश्वर के बजाए सुर्ग कहते हैं। राज्य अब और अब तक नहीं दोनों ही हैं। इश्यू जंगली बीज द्वारा राज्य के विशय में भविश्य का द्रश्टिकोन बताते हैं। सभी पौधों से बड़ा लगता है। और ऐसा पेड़ बन जाता है कि पक्षी आकर उसकी डालियों पर बसेरा करते हैं। डालियों पर पक्षीयों का चित्रण पुराने नियम में कुछ समय प्रगट होता है। जो यह दर्शाता है कि सारे देशों से लोग पर मेश्वर के परिवार का हिस्सा बन रहे हैं। इश्यू अपने सुनने वालों को यह स्मरन दिलाते हैं कि स्वर्ग का राज केवल एक देश के लिए नहीं बलकि समपूर्ण जगत के लिए है। यहां पर पौधे लगाने के अनेक प्रकार हैं। परमेश्वर के राज में जिनमें आशानाथ ही ऐसी अनिजातियां विश्वासियों के रूप में यहुदी देश में आते हैं। हम सारे जगत में कलीसिया के पौधे का प्रभाव देख रहे हैं। जैसा कि कलीसिया को बढ़ाने वाले विशेशग्य पीटर पौउंगनेर ने कहा है। स्वर्ग के नीचे कलीसिया स्थापित करना सुसमाचार प्रचार करने का सबसे प्रभावशाली तरीका है। इशू स्वर्ग राजी के विशेश में कहते हैं कि यह खमीर की तरह है जो पूरे गुंदे हुए आटे को खमीर बना देता है। आपकी प्रभुता बढ़ सकती है आपके घर, परिवार, विध्याले, यूनिवर्सिटी, कार खाने में या आफिस में इस तरह से समाज में बदलाव आता है। प्रभु मेरी सहायता कीजिए कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा बीजबो सकूँ जिससे मैं इशो का सुसमाचार अपने संसार में बढ़ा सकूँ आपका राज्य मेरे शहर में, देश में और पूरी दुनिया में आए। पुरानानियम उत्पत्ती 36 के एक से 37 के 36 तक राजाओं के राजा के सामने घुटने टेकें। आज हम यूसुफ की कहानी का प्रारंब करते हैं। इसरायल के आनिय पुत्रों से बढ़कर यूसुफ को प्यार किया गया था और उसके भाई उससे जलने लगे थे। यूसुफ ने प्रसिद्ध स्वपन देखा, उसने देखा कि उसके भाई उसके सन्मुक घुटने टेक रहे हैं। इसमें कोई संदेह नहीं कि परमेश्वर स्वपन के द्वारा बात करते हैं। उन्होंने निश्चित रूप से इसी प्रकार यूसुफ से बात की है। भविश्य में होने वाली बातें और परमेश्वर उसके जीवन का उपियो किस तरह से करेंगे इसके बारे में अपन द्वारा जलग देखी थी। फिर भी इसमें बुद्धिमानी नहीं है कि आप अपने जीवन के विशय में स्वपन और दर्शन को हर एक व्यक्ति को बताएं। यूसुफ सत्रह वर्ष का हो गया था। उसे कोई अनुभव नहीं था। उसने अपना स्वपन हर एक व् करेगा। उन्हें यूसुफ के राजा बनने के विचार से घ्रणा होने लगी। उसके बाद उसने एक और स्वपन देखा जिसमें वे स्वभी प्रभावशाली रूप से उसके सामने घुटने टेक रहे हैं। उसके पिता बुद्धिमानी से उस पर सोच विचार करने लग से अपने मन में सोचना ही बुद्धिमानी से उत्तर देना है। फिर भी अपने पूरे परिवार को फिर से बता कर यूसुफ ने गलती की। उसके भाई उससे और भी जलने लगे। उन्होंने शडियंत रचा कि यूसुफ को नाश करें। यूसुफ को मिध्यानी के हाथ ब पेच दिया। जो फिरोन का अधिकारी था और सेना का प्रमुग भी था। यूसुफ मिस्र के महाराज के अधीन हो गया। यूसुफ ने मूर्खतापूर्ण अपने भाईयों से अपने स्वपन को बताया था जिसका परिणाम यह हुआ कि उसे वर्षों तक के कठोर परिश में पढ़ते हैं वह नए नियम में परमेश्वर के राज का पुर्वानुमान है। आज के पध्यांश में हम अलग-अलग तरह के शासकों को देखते हैं। एदोम के राजा और अधिकारियों से लेकर मिश्र के फिरोन तक। उत्पत्ति के इन समापन अध्यायों में महतु पूर्पूर्ण संदेश यह है कि परमेश्वर सारे मानव शासकों के ऊपर और पीछे है। यह विशेश कर यूसुफ की कहानी के द्वारा दर्शाता है। कहानी में एक मोड और बदलाव का आना कभी-कभी अनोखा और अनियमित प्रतीत होता है। फिर भी शुरू से अंत तक हम परमेश्वर की सहभागिता को पढ़ते हैं। जैसा कि यूसुफ के स्वपन में और अंत में हमें यह पता चलता है कि यह सब कुछ परमेश्वर के उद्देश के प्रतीकारी कर रहा था। यूसुफ मसीह का एक प्रकार है। दूसरे शब्दों में उसका जीवन ईश के जीवन के लक्षणों को बताता है जैसा कि हम आने वाले दिनों में देखेंगे। लेकिन यहां पर आरंभ में हम एक अंतर देखते हैं। इशु भी जानते थे कि परमेश्वर उनका उपियोग कैसे करने वाले हैं। लेकिन वे दूसरों से कहने में बहुत सावधान रहत बलकि वे यहां तक सावधान रहते थे कि लोग अब मसीही रहसी के बारे में बातें करते थे। हम इस पत में यूसुफ और इशु के बीच सम्मान का आरंभ देखते हैं। एक दिन लोग यूसुफ के सामने घुटने टेकेंगे और एक दिन हर एक घुटना राजा इशु क के सामने टिकेगा फिलिपियों 2 का 10 प्रकाशितवा के 19 का 4 से 6 यह तब होगा जब आप स्वेच्छा से इशु के सामने घुटने टेकेंगे और उन्हें अपने जीवन में सर्वोच राजा के रूप में मानेंगे जिससे आप विभिन प्रकार की सामर्थ के परिणाम के बा मैं आपका धनिवाद करता हूं कि जब मैं आपका अनुसरन करने लगा तब मैं आपकी प्रभूता के अधीन हो गया आज मैं आपके सनमुक घुटने टेकता हूं और स्वीकार करता हूं कि आप ही प्रभू हैं मैं प्रार्थना करता हूं कि आपका राज्य मेरे जीवन में और मेरे आसपास के लोगों के जीवन में आए।